हल्की हल्कीबरसात होने के बाद कुछ इस प्रकार का नजाराआसमान में हरियाली क्षेत्रों के साथ दिखाई दिया, जहां एक और बरसात नहीं होने से आम जनता उमस से परेशान थी, तो सोमवार की शाम को कुछ हल्की धीमी धीमी गति से वर्षा क्षेत्र में हुई। इसी प्रकार का नजारा आज मंगलवार को भी देखने को मिला। हल्की हल्की बारिश होने से उमस तो कम हो गई है, पर किसान अच्छी बारिश न होने से अभी भी चिंतित दिख रहे हैं। साथ में इस प्रकार की कम वर्षा होने के कारण मौसमी बीमारियां यानी बुखार, डेंगू के मरीजों में इजाफा देखने को मिल सकता है। अगर इस बीच मौसमी बुखार की चपेट में अगर कोई कोरोना वायरस पेशेंट निकलता है तो वह आने वाले समय में तीसरी लहर रोकने में नाकामयाब साबित होने वाला है। फिलहाल क्षेत्र में किसी भी प्रकार का कोरोना वायरस मरीज नहीं पाया गया है। एनटीपीआर आरटीपीसीआर की रिपोर्ट आए दिन अस्पताल प्रशासन द्वारा लगभग 10 से 20 लोगों की हमेशा ही जांच की जा रही है, ऐसा अस्पताल प्रशासन ने बताया है। आगे अगर तीसरी लहर आती है तो उससे बचने के लिए अभी से ही हमें लॉकडाउन नियम का संपूर्ण रूप से पालन करना चाहिए, अन्यथा तीसरी लहर हम सबको ले डूबेगी, ऐसी आशंका अस्पताल प्रशासन द्वारा की जा रही है। उन्होंने बताया कि क्षेत्र में लगभग पीएचसी प्राथमिक आरोग्य केंद्र करवाही अंतर्गत 15,000 लोगों का टीकाकरण करना था, पर अभी इतने दिन बीत जाने के बावजूद भी मात्र 3,000 के लगभग क्षेत्र की आम जनता का ही टीकाकरण किया जा सका है। इसमें साफ दिख रहा है कि लोगों का उत्साह टीकाकरण को लेकर नहीं है, जिस वजह से यह हालात क्षेत्र में है। प्रतिशत की अगर बात करें तो सिर्फ 15% ही टीकाकरण क्षेत्र में हुआ है, जहां एक और शहरों में वैक्सीनेशन उपलब्ध न होने के कारण शहर के व्यक्ति इस सुविधा का लाभ नहीं उठा पा रहे हैं। इसलिए अस्पताल प्रशासन ने ग्रामीण क्षेत्र की आम जनता से अपील करते हुए कहा है कि जल्द से जल्द आप वैक्सीनेशन लेकर अपने व अपने परिवार को सुरक्षित कर सकते हैं। वैक्सीनेशन से किसी भी प्रकार का खतरा नहीं है। इसके लिए दिए गए दिशा निर्देश अनुसार सोशल डिस्टेंसिंग नियम, सैनिटाइजर का वापर और मास्क लगाना आवश्यक है। इसलिए दिए गए आदेश का हमेशा ही पालन करना आवश्यक है। INBCN NEWS के लिए पौनी देवलापार से हरीश वैद्य की रिपोर्ट।